ईद की आप सभी को बहुत सारी मुबारकबाद। ईद में एक कहानी जो प्रेमचंद जी लिख कर गए हैं, ईदगाह, याद आ ही जाती है। कहानी कुछ यूँ है कि तीस रोज़ों के बाद ईद आई है। गाँव में बड़ी चहल पहल है। बच्चे ज़्यादा ही उत्साहित हैं। हर कोई अपने इंतज़ाम में लगा है, लेकिन बच्चों को सिर्फ ईद की फ़िक्र है। प्रेमचंद जी लिखते हैं कि रोज़े तो बड़े बूढ़ों के लिए होते हैं, बच्चों के लिए तो ईद होती है। जिसका खूब इंतज़ार किया था वो ईद आ चुकी है। अब लोग ईदगाह क्यों नहीं चल रहे हैं? उन्हें क्या फ़िक्र कि घर में जो सेवैयाँ बनने वाली हैं उसके लिए सामग्री पूरी है या नहीं है। पिताजी किस इंतज़ाम में बावले हो रहे हैं, क्यों भाग भाग कर चौधरी जी के घर जा रहे हैं, उन्हें इन सब से क्या लेना देना। उन्हें तो ईद की और ईदगाह की फ़िक्र है। उनकी जेबों में तो कारून का ख़जाना है और उसे वो बार बार गिन के देख रहे हैं। और इन सब में सबसे ज़्यादा खुश है हामिद, चार साल का गरीब बच्चा। हामिद के पिता हैजे में नहीं रहे। उनके जाने के बाद जर्द पड़ते हुए माँ भी चली गई। लेकिन हामिद इतना जानता है कि पिताजी कहीं कमाने के लिए गए हैं, एक दिन वापस आएंगे, और अम्मा तो मिठाइयाँ लेने के लिए अल्लाह के घर गई हैं। वो अपनी दादी अमीना के साथ रहता है। अमीना हामिद की बड़ी चिंता करती है और पूरे गांव के उत्साह को देखकर चिंतित भी रहती है कि हामिद के पास आखिर ईद मनाने का कौन सा वो तरीका हो कि वो भी खुश हो। हामिद दादी से कहता है कि अम्मा तुम चिंता ना करना, मैं गांव वालों का साथ नहीं छोड़ूंगा, उनके साथ ही रहूंगा और दोपहर तक वापस आ जाऊंगा। लेकिन अमीना हामिद को अकेले ईदगाह भेजना नहीं चाहती है, पर यह सोचती है कि अगर वो साथ चलेगी तो फिर सेवैयाँ कौन बनाएगा। हामिद तो ईदगाह से दोपहर लौटेगा, उसके आने के बाद सेवैयाँ बनाई जाएंगी तो बच्चा भूख में कैसे सहन कर पाएगा। उसके अलावा एक और बात है, आमीना ने किसी के कपड़े सिले थे, आठ आने मिले थे, दूध वाले का बकाया भी करना था, तो हाथ में बस दो आने रह गए। उसमें से तीन पैसे हामिद की जेब में थे और बाकी अमीना के बटुए में। यही उनका खजाना था। सेवैयाँ बनाते बनाते ये भी सोच रही थी कि धोबिन भी आएगी, नाइन भी आएगी, साल में एक बार का त्यौहार है, मना भी तो नहीं किया जा सकता। उधर गांव का हुजूम का हुजूम ईदगाह के लिए चल पड़ा। रास्ते में हामिद एक बाग के आम को कंकड़ी मारता है। माली गालियां देता हुआ बाहर आता है। तब तक बच्चे फलांग दूर होते हैं और खूब हंसते हैं कि हमने खूब उल्लू बनाया माली को। फिर उनकी बातचीत का सिलसिला चल पड़ता है।
उनको आने के रास्ते में बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। कहीं पर एक मदरसा होता है जहाँ के बारे में वो कहते हैं कि यहाँ तो बड़े बड़े बच्चे पढ़ते हैं, जिनकी दाढ़ी मूछें हैं, वैसे भी उनके गांव के स्कूल में दो तीन बड़े लड़के पढ़ते हैं, लेकिन तीन कौड़ी के भी नहीं हैं। उनको लगता है कि ऐसे ही बड़े लड़के इन मदरसों में भी पढ़ते होंगे। आगे आता है क्लब हाउस, जिसे कहते हैं यहाँ बड़े खेल होते हैं, जादू के खेल। मेमे यहाँ खेलती हैं, वो क्या कहते हैं, बैट चलाती हैं, हमारी अम्मी से तो चलेगा ही नहीं। इस पे हामिद कहता है क्यों ना चलेगा, मन भर आटा पीस सकती हैं, छोटा सा बैट नहीं चला सकती, इतने घड़ों पानी निकालती हैं, ये तुम्हारी मेमे एक घड़ा पानी निकाले तो चूं बोल जाए। इस पर मोहसिन कहता है लेकिन दौड़ भाग तो नहीं कर पाएगी ना। हामिद कहता है मौका पड़ेगा तो दौड़ भाग भी कर लेगी। याद है एक बार गाय खुल के चौधरी साहब के खेत में जा घुसी थी, कैसा भागी थी तुम्हारी अम्मी, हम सब पीछे रह गए थे, गाय को घेर लाई थी। ऐसी बातें चलते चलते फिर हलवाइयों की दुकान आती है, जहां इतनी मिठाइयाँ होती हैं मानो मनु की मिठाइयाँ वहां पर रखी हुई हैं। कोई कहता है कि कहते हैं कि एक बार दिन का पूरा कारोबार हो जाता है तो शाम को जिन्नात आते हैं, सारी मिठाइयाँ ले जाते हैं और रुपए दे जाते हैं। कोई सवाल करता है कि जिन्नात के पास इतने पैसे कहाँ से आते हैं? जवाब मिलता है उन्हें पैसे की कौन सी कमी। और हाँ, ये भी सुना है कि गांव के जो चौधरी साहब हैं, जिन्न तो उनके भी कब्जे में हैं, इसीलिए उनके पास इतने रुपए पैसे हैं। जिन्न से पूछ के हर सवाल का जवाब दे देते हैं। याद है गांव में एक बार बछड़ा गुम हो गया था, तीन दिन ढूंढते रहे नहीं मिला। जब चौधरी साहब के घर गए तो उन्होंने कहा मवेशी खाने में है और वहीं मिला। ऐसी बातें होते होते ईदगाह आ जाता है। नमाज अदा की जाती है। नमाज अदा करने के बाद बच्चों का उत्साह जिस चीज़ के लिए वो आए थे उधर मुड़ता है और इसमें बड़े भी पीछे नहीं रहते। एक बड़ा सा हिंडोला है, ऐसा लगता है मानो आसमान छूने को बेताब है। चरखियां लगी हुई हैं जिनमें घोड़े हाथी बंधे हुए हैं। मोहसिन हर घोड़े पर बैठता है, हामिद दूर से देखता है। मोहसिन के पिता हामिद से कहते हैं कि आ जाओ तुम भी बैठ जाओ, वो राज़ी नहीं होता है। गांव के बूढ़े कहते हैं छोटा है लेकिन अभी से अपना पराया समझने लगा है। हामिद सोचता है क्यों किसी का एहसान लेना। आगे खिलौनों की दुकान आती है। हर बच्चा मचल उठता है। कोई भिश्ती लेता है, कोई सिपाही लेता है, कोई वकील लेता है। हामिद बस देखता है, इस उम्मीद से भी देखता है कि शायद कोई रफ़ीक, कोई दोस्त जो खिलौना खरीद रहा है थोड़ी देर के लिए हामिद को खेलने दे। लेकिन नया नया उत्साह और वो बालपन हामिद को कोई पूछता भी नहीं। उसके आगे दरी पे सीटियाँ, रबड़ के बुत, वो सारे खिलौने भी लिए जाते हैं। फिर मिठाइयों की दुकान आती है। कोई रेवड़ियाँ लेता है, कोई गुलाब जामुन लेता है। मोहसिन तो हामिद से कहता है कि हामिद ज़रा ये रेवड़ियाँ देखो कितनी खुशबूदार है।
हामिद समझता है कि ये मजाक है, लेकिन फिर भी लेने के लिए आगे बढ़ता है। मोहसिन दो तीन रेवड़ियां आगे बढ़ाता है और ऐन हाथ पास आने पर खींचकर अपने मुंह में रख लेता है। सब हामिद की खिल्ली उड़ाते हैं। फिर नूरी कहती है कि तुम गुलाब जामुन ले लो। हामिद कहता है, नहीं नहीं, क्या मैं नहीं खरीद सकता? क्या मेरे पास पैसे नहीं हैं? मिठाइयाँ खाने से तो खराबी होती है, मैं क्यों खाऊं? इस पर दोस्त उलाहना देते हैं कि पैसे तो तुम्हारे पास भी हैं, ले क्यों नहीं लेते? कटाक्ष भी किए जाते हैं कि तीन पैसे से क्या-क्या खरीदेगा। एक दोस्त कहता है कि बड़ा चालाक है ये हामिद, हम सबके पैसे जब खर्च हो जाएंगे तब अपने पैसों की मिठाइयाँ लेकर हमें चढ़ाएगा। बातें करते करते वो ईदगाह का इलाका आ जाता है जहां पर लोहे के सामान बिक रहे होते हैं। बच्चों को किसी तरह से लोहे में कोई रुचि नहीं होती, वो आगे बढ़ जाते हैं पानी पीने के लिए। हामिद एक जगह दस्त पनाह यानी कि चिमटा देखता है और दुकानदार से पूछता है कि ये दस्त पनाह कितने के दिए? दुकानदार ज़रा देखता है, फिर कोई बड़ा न दिखाई देने पर कहता है ये तुम्हारे काम का नहीं है। हामिद कहता है बेचोगे या नहीं बेचोगे? दुकानदार कहता है अगर नहीं बेचना होता तो लाद के क्यों लाते? हामिद तो बताते क्यों नहीं कितने का है? दुकानदार कहता है छः पैसे का है। हामिद के पास तीन पैसे हैं। वो कहता है तीन पैसे में दोगे? और अंदाज़ा लगाता है कि अब दुकानदार जम के घुड़कियां देगा। सर झुका के चुपचाप वहां से जा रहा होता है, लेकिन दुकानदार घुड़कियां नहीं देता। तीन पैसे में वो दस्त पनाह, वो चिमटा देता है। उसे लेकर हामिद अपने दोस्तों के बीच में आता है। दोस्त कहते हैं ये क्या उठा लाए, दस्त पनाह, चिमटा, अरे इसका क्या करोगे? हामिद कहता है क्यों नहीं, इससे बढ़िया और क्या चीज़ हो सकती है, फौलादी है। अभी तुम्हारे मियाँ भिश्ती को एक चिमटा लगा दूं, धराशायी हो जाए। ये लो, ज़मीन पे पटक देता है अपना चिमटा और कहता है है हिम्मत तो ज़रा मियाँ भिश्ती को ज़मीन पे पटक के दिखाओ। दोस्तों पे थोड़ा रुआब जम जाता है। दोस्त कहते हैं क्या ये दस्त पनाह, क्या ये चिमटा खिलौना है? हामिद कहता है खिलौना क्यों नहीं है भाई, कंधे पे रख लो, बंदूक बन गया, बजाने लगो, फकीर का चिमटा हो गया। अरे इससे मैं न जाने कौन कौन से काम कर सकता हूं। इस पर उसके दोस्त कहते हैं कि लेकिन ये भिश्ती की तरह पानी तो नहीं भर पाएगा। हामिद कहता है ये चिमटा देख रहे हो, अभी भिश्ती को दो चिमटे लगाऊंगा, भाग के पानी भरेगा। क्यों पानी नहीं भरेगा? सिपाही की बात आने पर कहते हैं ये सिपाही है, अरे ये सिपाही तो गिरेगा चकनाचूर हो जाएगा, मेरा चिमटा तो फौलादी है, आग में मुंह डालता है।
सारे बच्चे सोचते हैं कि कितना चालाक है हामिद, अपने पैसों का कितना बढ़िया उपयोग किया है। नूरी कहती है, लेकिन तुम्हारा चिमटा तुम्हें कानून से तो नहीं बचा पाएगा, बावर्ची खाने में पड़ा रहेगा, मेरे वकील साहब कुर्सी पर बैठेंगे। हामिद कहता है, ज़्यादा कुर्सी पर बैठेंगे तो एक चिमटा धर दिया जाएगा, सारा कानून पेट में घुस जाएगा। बात में कुछ दम तो नहीं था, लेकिन कानून पेट में घुस जाएगा, इस बात ने रंग जमा दिया। सारे लोग अब हामिद के कायल हो चुके थे। सुमी जिसने खंजड़ी खरीदी थी वो कहता है, खंजड़ी से बदलोगे, दो पैसे की है। कहता है, अरे तुम्हारी ढप ढप करने वाली खंजड़ी का क्या मुकाबला मेरे चिमटे से, एक बार में पेट फाड़ देगा, ज़रा सा पानी पड़ा नहीं कि ख़राब। सारे बच्चे हामिद का दस्तपना, हामिद का चिमटा देखना चाहते हैं। बदले में हामिद को वो खिलौने छूने को मिलते हैं, कभी भिश्ती, कभी वकील, कभी सिपाही। थोड़ा मन चंचल होता है, लेकिन फिर सोचता है जब ये खिलौना लेकर घर पहुंचेंगे तो इनको क्या ही पूछा जाएगा। मेरी अम्मा दस्तपनाह देखते ही खुश हो जाएगी, दुआएं देगी, गांव भर में गाती फिरेगी। और इसी बात को करते करते उनका घर आ जाता है। मोहसिन की बहन भिश्ती को देख के खुशी से उसे अपने हाथ में लेके यूं उछालती है कि भिश्ती ज़मीन पे गिर के चकनाचूर हो जाते हैं। वकील साहब के लिए अटारे में लगने की जगह नहीं मिलती, उनके लिए एक रैक बनाया जाता है। नूरी पंखे से हवा देती रहती है, पता नहीं पंखे की हवा से या ख़ुद पंखे से एक ऐसी चोट लगती है कि वकील भी शहीद हो जाते हैं। सिपाही को लेकर अपने बकरी पर लेकर उसे सैर कराते हुए उसकी एक टांग टूट जाती है। उसको खड़ा करने की बारंबार कोशिश होती है, खड़ा नहीं होता तो दूसरी टांग भी तोड़ दी जाती है। बेचारा न चल सकता न फिर सकता। हामिद के यहाँ हामिद अपना दस्तपनाह चिमटा लेकर पहुँचता है। अमीना लपक के देखती है कि हामिद वापस आ गया है। फिर उसके हाथ में चिमटा देखकर कहती है, ये तू क्या उठा लाया है, कैसा नासमझ लड़का है। अरे इतने खिलौने थे, खाने पीने की चीज़ें थीं, झूले थी, तू चिमटा लेकर आया है। हामिद कहता है, रोटियां बनाते हुए तुम्हारी उंगलियां जल जाती है ना। अमीना कुछ नहीं कहती। अमीना भर के दुआएं देती है, ऐसी दुआएं जिसमें कोई शब्द नहीं होते हैं। सोचती है कि इतना छोटा सा लड़का है लेकिन कितना सोचता है। सारे बच्चे वहाँ पे झूले झूल रहे होंगे, मिठाइयाँ खा रहे होंगे, खिलौने खरीद रहे होंगे, क्या इसका मन नहीं ललचाया होगा? लेकिन ये मेरे बारे में सोच के देखो चिमटा लेकर आया है। और दादी अमीना, बूढ़ी अमीना, छोटी अमीना बन जाती है, दुआएं देती है हामिद को और फूट फूट के रोने लगती है। हामिद समझ नहीं पाता है कि आखिर उसकी दादी रो क्यों रही है। ईदगाह की ये कहानी आप जब भी पढ़ें ऐसा लगता है ईद आ भी गई है और ईद सार्थक भी हो गई है। तो इस कहानी के लिए प्रेमचंद जी को धन्यवाद देते हैं। आप सभी को ईद की ढेरों मुबारकबाद।